Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूं, देखिए एक लाख चालीस हजार का प्रॉफिट। अब आप कहोगे यार इतना प्रॉफिट, ये तो बहुत बड़ा प्रॉफिट है, That's Huge. लेकिन मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात यहां पे कहना चाहूंगा, Stock Market Learnings के आपका फोकस होना चाहिए, अर्निंग्स आपकी सेकेंडरी हमेशा रहनी चाहिए। और अर्निंग्स ऐसा नहीं कि एक टाइम पे प्रॉफिट कमाने की कभी ना सोचें, जो मेन इंपॉर्टेंट गोल आपका होना चाहिए वो कंसिस्टेंसी का चाहिए। यानी कि अगर आप 10 स्टॉक्स को over the period of 1 year देख रहे हो, ट्रेड कर रहे हो, अलग-अलग तरीके से इन्वेस्ट कर रहे हो, चाहे आपकी weekly thesis, monthly thesis, but आपके प्रॉफिट में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके स्टॉप लॉसेस बार-बार हिट हो रहे हैं। ऑल्दो स्टॉप लॉसेस हिट होना मैं ये कहूंगा कि वो आपके लिए एक अलर्ट है, बट आप अपनी जितनी भी ट्रेड्स लेते हो, चाहे वो इंट्राडे की हो, चाहे पोजिशनल हो, चाहे वीकली थीसिस पे लॉन्ग, लॉन्ग, लॉन्ग टर्म की हो, तो उनको एक बार रिव्यू जरूर करें कि जो लास्ट मैंने किया था, एग्जिट जल्दी कर दिया था, एंट्री जल्दी कर दी थी, स्टॉप लॉस क्या मैंने लगाया था, ट्रेलिंग कैसे स्टॉप लॉस की करी थी, ट्रेड को मैंने कैसे मैनेज किया था, अगर मेरी वीकली थीसिस पे जो पोजीशंस मैंने बनाई थी उनको कैसे मैनेज किया, इस चीज को रिव्यू जरूर करें। इन चीजों से आपको खुद ही सीखने को बहुत कुछ मिलता है। इंसान अपनी चीजों को अगर रिव्यू करे तो उनसे ही उसको बहुत सारी लर्निंग्स होती है, क्योंकि जो मिस्टेक उन्हें उसने लास्ट टाइम पे की है, इस टाइम पे वो इनको इंप्रूव कर सकता है और आने वाले टाइम पे उससे उनको अवॉइड कर सकता है। चलिए Stock Market Learnings के ऊपर देखते हैं और इस 1,40,000 के प्रॉफिट को भी समझने की कोशिश करते हैं। देखिए आज की डेट हमारे एक लर्निंग मेंबर है, इस स्टॉक को मैं आपको समझाऊंगा। देखिए 10:32 पे उन्होंने ल्यूपिन को पकड़ा। अब यहाँ पे जो हमारा जो लर्निंग का मेन गोल है ना, वो है डिसीजन मेकिंग के ऊपर। देखिए यहाँ पे मेंबर्स आपस में डिस्कस करते हैं, चीजों को निकालते हैं, खुद ट्रेड लेते हैं। कोई भी कोई टिप का काम नहीं है, सबकी अपनी अपनी थीसिस अलग हो सकती है, क्योंकि आपको एक बेसिक नॉलेज जब हो जाती है ना कि हाँ इस तरीके से मुझे इंट्रा ट्रेड ले, ट्रेड लेनी है, इस तरीके से मुझे पोजिशनल ट्रेड लेनी है, इस तरीके से मुझे लॉन्ग टर्म बेसिस में इन्वेस्ट करना है, तो उसके बाद क्या होता है, आपको बस किसी की जरूरत नहीं होती कि हाँ अब मैं एंट्री ले लूं, मेरा स्टॉप लॉस ये है, किसी से पूछने की जरूरत नहीं होती है। यहाँ पे यही मेजर डिसीजन मेकिंग का हमारा मेजर फोकस है कि जितने भी मेन इन्वेस्टर्स हैं उनके ऊपर ये चीज कि वो खुद डिसीजन ले पाए और किसी चीज पे ऐसे डिपेंड ना रहे। तो देखिए अब आप Lupin will go from this level very fast I think. और उन्होंने साथ के साथ एक एग्जाम्पल दिया था बजाज कंज्यूमर, एक दिन पहले ही उन्होंने ये चीज फेस करी थी कि ये सिचुएशन यहां पे भी बन रही है और उन्होंने एग्जाम्पल दिया। ये 10:32 का इनका चार्ट हमारे मेंबर से, ये आज की डेट का। उसके बाद देखिए शाम होते होते क्या 12 बजे के आसपास तक वो 1.4 लाख प्रॉफिट में थे। अब आप कहोगे That's Huge, लेकिन मैं आपसे कहूंगा ये जो 1.4 लाख का प्रॉफिट है that totally depends on the position sizing of the person who is taking trade.
इसका ये मतलब नहीं है, बट इफ यू चेक कि भाई किस तरीके से ट्रेड लेनी है, समझनी है। अगर आप नए हो तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, never ever start with a big amount और a big position until and unless आपको मार्केट का कॉन्फिडेंस ना आ जाए, तब तक आपको पोजीशन बढ़ानी ही नहीं है। Your only goal should be to identify, to find the consistency, to observe the market with paper trading first, then one stock, two stocks, then as per your experience, as per your confidence level, you can increase your quantity. Same as अगर आपको, आप वीकली ट्रेड्स या फिर मैं कहूंगा आप पोजिशनल ट्रेड्स ले रहे हो, तो उसमें भी आपको अगर Stock Market का अनुभव नहीं, एक्सपीरियंस नहीं है, तो अपनी क्वांटिटीज को कम रखें और अपने रिस्क को सबसे पहले समझने की कोशिश करें। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि चाहे एक साल लगे, दो साल लगे, तीन साल लगे, चार साल लगे, बट सबसे पहले आपको अपने ऊपर काम करना है। और उसके बाद एक टाइम ऐसा आएगा, सोच के चलिए कि आपने दस हजार या फिर एक लाख, दो लाख, जो भी इनिशियल आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आपकी लर्निंग की होनी चाहिए। लर्निंग की अगर आपकी इन्वेस्टमेंट काम कर गई, Return on Investment, फिर वो पूरी जिंदगी भर आपको मिलता रहेगा और आप आराम से कहीं से भी अपना कैपिटल वहां पे खूब, फिर उसके कई गुना आपको अर्निंग हो जाएगी। इसलिए लर्निंग पे मेजर फोकस आपका होना चाहिए। अब ल्यूपिन के शेयर को अगर मैं देखूं तो क्या कुछ यहाँ पे हुआ आज की डेट में। अगर इस स्टॉक ने नाइन फोर्टी टू के लो से नाइन सिक्सटी टू का हाई जरूर बनाया, तो भाई क्या देखा ऐसा इन्होंने इस स्टॉक में। अगर मैं इस स्टॉक को देखूं ना डिटेल में लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से, तो अभी मैं आपको खाली इंट्राडे नहीं लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की भी बात करूंगा। ये स्टॉक रेडी हो रहा है लंबी रैली के लिए। अब आप कहोगे कैसे? ये स्टॉक न केवल ये मंथली चार्ट है, इसका हाई ब्रीच हुआ है और मंथली स्विंग जो है अगली स्टार्ट होने जा रही है। और मंथली, मंथली वाले लोग, वीकली वाले लोग हमेशा अपने पोजीशन साइज को कम रखा कीजिए, क्योंकि आपका स्टॉप लॉस बहुत ज्यादा होता है। अगर मैं यहाँ पे नौ सौ सत्तर पे एंट्री लेने की कोशिश करूँ तो मेरा स्टॉप लॉस स्विंग की मैं अगर सोच रहा हूं तो आठ सौ पचास का, यानी कि एक सौ बीस रुपए का मेरा स्टॉप लॉस है। तो on the basis of that मैं उसी हिसाब से अपनी पोजीशन साइज को मैनेज करूंगा। याद रखें इस बात को, क्योंकि जिस हिसाब से आप ट्रेड लेते हो रिस्क भी उसी हिसाब से होता है। So always manage your risk properly. अब वीकली स्विंग की अगर मैं बात करूं, जो लोग वीकली स्विंग वाले प्लेयर हो, जैसे मैंने आपको हमेशा कहा कि जॉइंट की फॉर्मेशन, ये जॉइंट कैंडल आपकी, ये देखिए इसका लो आपका स्टॉप लॉस होगा और इसका हाई ब्रीच आपका यहाँ पे जो ये हाई ब्रीच हुआ था ये डाउन जरूर आया था, उसके बाद फिर से तेजी यहाँ पे देखने को मिली है। ये आपका स्विंग की स्टार्टिंग। अब आप कहोगे यार ये स्विंग की स्टार्टिंग हो चुकी है तो मतलब फिर से ये ग्यारह सौ बीस के लेवल पे जाने की कोशिश करेगा। डेफिनेटली बिल्कुल इस लेवल पे जाने की कोशिश कर सकता है। और यहाँ पे फिर से ब्रेकआउट के नियर आपको क्या बताया गया है, कंसोलिडेशन, स्मॉल करेक्शन या फिर pull back. These are the three main identifier of a good breakout. Now see, अब हम आते हैं डेली पे। डेली पे क्या सिचुएशन बनी, वीकली पे तो थीसिस आपने देख ली, डेली पे आपकी जो करेक्शन है वो रिजॉल्व होती हुई नजर आई। अब there are there are different players जो कि डिफरेंट काइंड ऑफ मैं कहूंगा स्ट्रेटजीज हो सकती है उनकी। कुछ लोग अभी वीकली के हिसाब से सोच रहे होंगे, कुछ लोग सोच रहे होंगे भाई डेली की स्विंग स्टार्ट होने वाली है या फिर यहाँ पर बुलिश क्रॉस बनेगा, जब जो अगली करेक्शन आएगी मैं तब उसमें एंटर करूंगा। अगेन ये सारी चीजें कैसे आएंगे, ये सारी चीजें तभी आएंगी जब आप मार्केट में चीजों को समझ रहे हो, ऑब्जर्व कर रहे हो। और ट्रेड लेना तो सेकेंडरी बात की बात है, पहले सीखिए, पहले समझिए। यही हमारा मेजर फोकस होता है कि पहले सीखिए, समझिए, मौके बहुत आते रहेंगे। इवन जब ये स्टॉक नीचे गिर रहा था और इसने कहां सपोर्ट लिया, इसने ले लिया अपने 200 डे के सिंपल मूविंग के पास सपोर्ट लिया। उसके बाद पॉजिटिविटी आई, करेक्शन आई। अब आप कहोगे हाँ ये तो हायर लो बना, हायर हाई बना, हायर लो बना, फिर से हाई बना। कई लोग सोचेंगे अब मैं 975 के बाद ट्रेड इसमें स्टार्ट करूंगा वीकली थीसिस के बेसिस पर। अब आज की डेट काफी इंपॉर्टेंट डेट, और सुबह के टाइम 9:32 पे क्या हुआ, ये बड़ी रेड कैंडल बनी, लेकिन इसका वॉल्यूम खत्म। जो सुबह पहले पहले आवर की कैंडल थी, जो वहां पे मेंबर हमारे लर्निंग मेंबर बात कर रहे थे, बड़ी रेड कैंडल, उसके बाद वॉल्यूम ना के बराबर। मतलब ये स्टॉक जो है कोई भी इतनी बड़ी रेड कैंडल में कोई वॉल्यूम ही नहीं है, तो मतलब जो किसी ने माल बेचा सुबह सुबह वो कम प्राइस पे सीधे सीधे बेच के विदाउट बिग वॉल्यूम वो निकल गया बेच के। लेकिन उसके साथ साथ जब रिकवरी देखोगे, जब रिकवरी देखोगे वो आप देखिए बिल्कुल ये बॉटम पॉइंट तो टूटते रहे, लेकिन और भी इंपॉर्टेंट अगर आप चार्ट को देखें छोटे टाइम फ्रेम पे, जैसे 15 मिनट के आसपास भी इसने बियरिश क्रॉस नहीं बनाएगा तो भाई आपको डाउन साइड में जाने की जरूरत नहीं है, बल्कि पॉजिटिव साइड वाली ट्रेड ये है। और अगर मैं अगर मैं बात करूं, अगर मैं इस स्टॉक को ट्रेड कर रहा था तो मैं इसको और छोटे टाइम फ्रेम यानी कि 5 मिनट में और देखता, उसके हिसाब से इंट्राडे में ट्रेड या अपनी पोजीशन बनाता। कब? जब तक 5 मिनट भी डाउन है तब तक तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जैसे ये बुलिश क्रॉस बना उसके बाद करेक्शन आई, देन मेरी पोजीशन स्टार्ट होती इन लेवल से। कहां से? 952 के लेवल से। उसके बाद ये जो रैली आई है ये आप कैप्चर कर सकते हो अलग अलग। और उसके बाद फिर से कल की डेट में ये देखेंगे शेयर को कैसी सिचुएशन बन रही है। अगर आप ओवरऑल सिचुएशन देखो, ये तो इंट्राडे की बात थी, अगर आप ओवरऑल सिचुएशन देखो लॉन्ग टर्म में वीकली में जो करेक्शन है वहां भाई इंपल्स स्टार्ट हो रही है, वो भी नई इंपल्स स्टार्ट हो रही है। और नई इंपल्स को आप देख लीजिए ये इस लेवल से स्टार्ट हो रही है। बुलिश क्रॉस के बाद ये पहली करेक्शन 20 तक आई और दूसरी करेक्शन ये 50 के नीचे तक आई। अब ये इंपल्स अगर मूवमेंट अच्छा रहता है यहाँ पे तो सीधे 1120 के टारगेट को, टारगेट नहीं कहूंगा मैं इसको, रेजिस्टेंस लेवल के पास जाने की तैयारी होगी। और फिर रेजिस्टेंस के बाद आपको क्या चाहिए, तीन चीजें वो आपको ऑलरेडी पता है, जैसे हमने बात करी थी। और ल्यूपिन के शेयर को अगर आप फंडामेंटल बेसिस पे देखो तो क्या कैसा शेयर है, बहुत सारे लोगों के मन में होगा भाई कैसा शेयर है ल्यूपिन का, खरीदा जाए नहीं खरीदा जाए। देखिए 43,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन इस शेयर का है, तो कोई कमी यहाँ पे नहीं है। कंपनी के ऊपर उधार भी कम है। और अगर मैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूं तो पिछले चार क्वार्टर में म्यूचुअल फंड वालों ने दबा के शेयर्स खरीदे हैं। सात परसेंट से बारह परसेंट की होल्डिंग चली गई है ल्यूपिन में। तो जरा ध्यान से देखें शेयर को, तो लॉन्ग टर्म के लिए रेडी हो रहा है। देखिए अगर रिटेल निवेशक की बात करें तो बहुत ही कम रिटेल निवेशक है, लेकिन राकेश झुनझुनवाला जी यहाँ पे बड़े निवेशक है जिनके पास 69 लाख शेयर है। तो क्या उन्होंने यहाँ पे शेयर बेचे हैं पिछले कुछ क्वार्टर में? तो देखते हैं, समझने की कोशिश करते हैं राकेश झुनझुनवाला जी की होल्डिंग को। तो देखिए राकेश झुनझुनवाला जी ने सितंबर में और माल यहाँ पे खरीद लिया, बेचे नहीं है बल्कि खरीद लिया। ये देखिए सितंबर के क्वार्टर में, यानी कि जुलाई अगस्त सितंबर तीन महीने में उन्होंने फिर से शेयर्स खरीदे तीन लाख के पास। तो फिलहाल वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, साथ के साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.